स्वागत है हॉरर की दुनिया में होलो खोली मंदे और इन्जॉय करो दिल देला देने वाली हॉरर स्टोरीज एमी एक जानी मानी पैरनॉर्मल इन्वेस्टिगेटर थी वो कई सालों से ऐसी जगाहों पर विजिट्स करती थी जिनको हॉंटेड कहा जाता है बहां जाकर एमी उन जगाहों के असलियत में हॉंटेड होने या ना होने का सबूत खुशती थी हाल ही में एमी ने अपनी विजिट्स की वीडियो रिकॉर्डिंग्स को सोशल मीडिया पर डालना शुरू किया था जिसके चलते उसका एक काफी बड़ा फैन बेस बन गया था एमी के सोशल मीडिया फॉलोवर्स उसे अलग-अलग जगाहों के बारे में बताते और उसे उन जगाहों पर जाकर उनकी असलियत का पता लगाने कहते एमी को कई इमेल्स इंडिया के एक हॉंटेट स्टेशन डाव हिल के बारे में भी आये थे पैंस एमी को डाव हिल से जुड़ी बहुत डरावनी कहानिया भेज रहे थे इसलिए एमी ने डिसाइट किया कि वो इन कहानियों के पीछे चिपे सच का डाव हिल जाकर खुद पता लगाएगी कुछी महीनों में एमी वेस्ट बिंगॉल के दारजलिंग डिस्टिक्ट के एक टाउन करसॉंग में पहुच गई यह वही जगा थी जहां दुनिया का सबसे हॉंटेड हिल स्टेशन डाव हिल था एमी अपनी सारी इंवेस्टिगेशन्स रात के टाइम ही जाय करती थी पर क्यूंकि वो सुभा ही वहाँ पहुच गई थी तो उसने कुछ लोकल से बात करने का सोचा एक्स्प्लोर करते हुए उसे एक दुकान के बाहर खाट पर बैठे दो आदमी मिले एमी ने उनसे डाव हिल के भूतिया होने के बारे में पूचा डाव हिल का नाम सुनते ही खाट पर बैठे दोनों आदमियों के चहरे का रंग बिलकुल उड़ गया और उन्होंने एमी को धीमी आवाज में बात करने को कहा उन्हें इतना डरा हुआ देख एमी को बहुत अजीव लगा उसने उन्हें धीमी आवाज में अपने बारे में बताते हुए कहा कि वो एक पैरानॉर्मल इंवेस्टिगेटर है और रिसर्च करने के लिए डाव हिल आई है इस पर उन्हें से एक आदमी ने एमी से कहा कि उसे बापस घर लोट जाना चाहिए वो वहाँ जाएगी तो वो उस बिना सर वाले भूत को कभी नहीं भूल पाएगी साथ ही उस आदमी ने किसी भूडी औरत की बारे में भी बताया लेकिन वो उसके बारे में बात करते करते काफी घबरा गए और वहाँ से उठकर चले गए ऐसा पहली बार नहीं था कि एमी के पूछने पर उस हिल स्टेशन पर रह रहे रहे लोगों ने ऐसा बिहेव किया हो पर अलग-अलग लोगों से बात करके वो इतना ठक गई थी कि वो कुछ देर रेस्ट करने के लिए अपने होटल रूम वापस चली गई शाम होते ही अपने हाथ में एक हैंडी कैम लिए एमी लोगों की बताई हुई डेथ रोड पर पहुँच गई उस जगा पर चलते हुए एमी को अचानक बहुत धंड लगने लगी अलाकि उसने एक ओवर बोट पहना था फिर भी एमी को बहुत धंड लग रही थी एमी चलते हुए अपनी वीडियो में उस जगा की डिटेल्स को डिस्क्राइब कर ही रही थी कि तभी उसके पैरों में कुछ फसा और वो लड़ खड़ा कर रोड पर गिर गई वो रोड दोनों तरफ से जंगल से गिरी हुई थी और वहाँ तूर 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 तक कोई नहीं था वहाँ बस पेड ही पेड थे तो एमी को लगा कि किसी पेड की कोई टहनी जमीन पर गिर गई होगी और उसे दिखी नहीं होगी एमी ने उटकर जब अपने कप्ड़े जाड़े और जैसे ही पीछे मुरी उसने देखा उसके पैर किसी टहनी पर नहीं बलकि किसी और के पैरों से टतराए थे ए wijमी ये देख कर बहुत जादा ख़बरा गई उसके देखते देखते ही उन नीले पैरों को कोई अंधेरे में घसीटता हुआ जंगल की तरफ ले गया ये देखने के बाद एमी को इतना यकीन हो गया था कि डाव हिल को हॉंटिड होने का जो टैग मिला है वो सच है पर उसकी इन्वेस्टिगेशन अभी भी पूरी नहीं हुई थी वो अपना हैंडी कैम लिए उस रोड पर आगे बढ़ने लगी आगे उसी रोड पर चलते हुए एमी की आँखों के सामने एक भूरी औरत रोड को पार करती हुई जंगल में चली गई एमी ये सब कुछ रिकॉर्ड कर रही थी बिना आवास किये वो उसी औरत के डारेक्शन में बढ़ने लगे लेकिन तभी उसके कान में एक अवाज आई एमी बापिस चली जाओ ये सुनकर एमी के रोड पर खड़े हो गए थे और फिर भी वो आगे भड़ती जा रही थी उसे तलाश थी उस बिना सरवाले लड़के की जिसके बारे में सभी ने उसे बताया था एमी जैसे जैसे आगे बढ़ रही थी उस रास्ते की सड़क छोटी होती जा रही थी और वो जंगल बेहत खना होता जा रहा था हंड अब बहुत बढ़ गई थी और तेज हवा से पेड़ पर लगे पत्तों के हिलने की अवास के अलावा बहाँ एकदम खामुशी थी एमी ने डिसाइड किया कि करीब सौ मीटर और आगे जाने के बाद वो वापस लोट जाएगी उस पूरे रास्ते पर एमी को ऐसा लगता रहा कि कोई पेड़ों के बीच से उसे देख रहा है और उसका पीछा कर रहा है एमी धीरे धीरे अपनी हिम्मत की लिमिट तक पहुच रही थी और सौ मीटर बाद ही वो वापस मुड़ गई लेकिन वापस मुड़ते ही उसे अपनी दाईयोंड से एक सोर की आवाज आई एमी कोई उसे पुकार रहा था उसने जैसे ही अपने बाई तरफ देखा तो उसे एक काले घने जंगल में से दो लाल आखें उसे गूरती हुई दिखी एमी ये देखते ही चीक पड़ी और वहां से भाग कर बाहर की दरफ जाने लगी दोड़ते हुए उसे अपने पीछे किसी के भागने की आवाज आने लगी और उसके अंदर इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो मुड़ कर बीछे देखे उसके कानों में अजीब अजीब अवाजे गुज रही थी कभी किसी औरत की तो कभी किसी लड़के की इमी बिना पीछे मुड़े बस भागती रही और कुछी देर में वो उस डेथ रोड से बाहर आ दे वो घबराई हुई तो थी पर खुश थी कि उसके हैंडी कैम में उन सारी घटनाओं का सारा एविडेंस रिकॉर्ड हो गया था एमी की फ्लाइट अगले दिन की थी और उस दिन हुई घटनाओं के बाद एमी बुरी तरह एक्जॉस्ट हो चुकी थी उस रात उसने अपना हैंडी कैम टेविल पर ही रख दिया और सोने चली गई करीब एक घंटे बाद ही एमी के कानों में फिर से कुछ अडाज है और एमी की नीम्ट तूट गई एमी ने जब अपनी आखे खोली तो उसकी आँखों के सामने बिना सरवला भूत खड़ा था उसने एमी के हैंडी कैम को पकड़ रखा था और देखते ही देखते उसके हाथ में लिए हैंडी कैम में आग लग गई एमी को उस साय की जोर-जोर से हसने की आवाज आ रही थी देखते ही देखते एमी का हैंडी कैम जल गया और वो साया एमी के फास से एक फ्लैश की तरह गुजरा और एमी बिकोश हो गई सुभा होटल मैनेजमेंट के स्टाफ ने उसे उठाया एमी ने जब उन्हें सब कुछ बताया तो लोकल्स ने तो ये सब मान लिया पर एविडेंस ना होने के वजह से जब एमी ने बापस लोट कर ये बात अपने फॉलोवर्स को बताई तो उसे लोगों ने बहुत ही mixed response दिया कुछ एमी की कहानी को जूटा कहने लगे और कुछ को उसकी बात पर यकीन भी हुआ एमी ने अपनी लाइफ में कई अजीबों गरीब घटनाएं देखी थी लेकिन कभी ऐसा experience नहीं किया था कि जहां उसे अपनी लाइफ की चिंता होने लगे डाव हिल का वो experience उसके लिए बिल्कुल वैसा ही था डाव हिल की सच्चाई आज भी एक mystery है आपको क्या लगता है? कमेंट्स में हमें जरूर बताएं और अगर आपको एक कहानी अच्छी लगी तो अभी हमारा चैनल उनी मंडे सब्सक्राइब कीजे और देखते रहिए हर हफ्ते एक हिला देने वाली होरर स्टोरी